मैं अब क्या करने माला हूँ एक छोटा सा आडियो प्ले करूँ आ यहाँ पे डॉक्टर एपी जे अब्तुल कलाम का आप में से कितने लोगों ने उनकी एक आटो बाइगरफी है यूट्यूब के ऊपर जो गुल्जार ने बोली है गुल्जार सापने कितने लोगों ने सुन लोगा चार वॉटल वाटगा उसमें संगे उन दिख रही है डांस करती वह माइन हमारा वर्ड़ में सोचता नहीं है पिच्छ में सोचता है तो जैसी वो गाना चलेगा मैंड के लो संगें यह उन आएगी संगें आप नेट जा पर दिख रोगे होगया ताइम पास और रह we need a purpose जीने की कोई वजय चाहिए कोई इंस्पिरेशन चाहिए कौन है कहा से आएगी वो आई स्ट्रॉंगली रिकमेंड यू इतना स्ट्रॉंगली मैंने कभी अपनी लाइफ में किसी के लिए रिकमेंड नहीं किया डॉक्तर अपीज अब्दुलकलाम स्टुडेंट्स के 1990 के रिपब्लिक डे पर देश ने मिसाइल प्रोग्राम की काम्याभी का जश्न मनाया मुझे पद्म विभूशन से नवाजा गया और डॉक्टर अरुना चलम को भी दस साल पहले पद्म विभूशन की यादें एक बार फिर हरी हो गए रहन सेन मेरा अब भी वैसा ही था जैसा तम था दस बाइबारा का एक कमरा किताबों से भरा हुआ और कुछ जरूरत कफा नीचर जो किराय पर लिया था फर्क इतना ही था कि तब ये कमरा त्रिवेंडरम में था अब हैतराबाद में वेटर मेरा नाश्टा लेकर आया इडली और चाच और आँखों में एक खामोश मुस्कराहट मुबारक बाद की मैं अपने हमवतनों की इस नवाज़िश से छलग गया मैं जानता हूँ कि बहुत से साइंसदान और इंजीनियर मौका मिलते ही वतन छोड़ जाते हैं दूसरे मुलकों में चले जाते हैं ज्यादा रुपया कमाने के लिए ज्यादा आमदनी के लिए लेकिन ये आदर मुहबत और इस्ज़त क्या कमा सकते हैं जो उन्हें अपने वतन से मिलती है 15 अक्तूबर 1991 में 60 साल का हो गया मुझे अपने रिटार्मेंट का इंतजार था चाहता था के गरीब बच्चों के लिए एक स्कूल खोलूँ ये वो दिन थे जब मैंने सोचा कि अपनी जिन्दगी के तजरुबे मुशाहिदे और वो तमाम बातें कलम बंद करूँ जो दूसरों के काम आ सके एक तरह से अपनी सौने उमरी लिखों अपनी जीवनी मेरे ख्याल में मेरे वतन के नाजवानों को एक साफ नजरिय और दिशा की जरूरत है तब ही ये इरादा किया कि मैं उन तमाम लोगों का खिर करूं जिनकी बदालत मैं ये बन सका जो मैं हूँ मकसद ये नहीं था कि मैं कुछ बड़े बले लोगों के नाम लोगों बलके ये के कोई शक्स कितना भी छोटा क्यों ना हो उसे होसला नहीं छोड़ना चाहिए मसले मुश्किलें जिन्दगी का हिस्सा हैं और तकलीफें काम्यावी की सच्चाईया हैं जैसे कहा है किसी ने खुदा ने ये वादा नहीं किया कि आसमान हमेशा नीला ही रहेगा जिन्दगी भर फूलों से भरी राहें मिलेंगी खुदा ने ये वादा नहीं किया कि सूरज है तो बादल नहीं होंगे खुशी है तो खम नहीं सुकून है तो दर्द नहीं होगा मुझे ऐसा कोई खुरूर नहीं कि मेरी जिन्दगी सब के लिए एक मिसाल बनेंगे मगर ये हो सकता है कि कोई मायूस बच्चा किसी गुमनाम सी जगा पर जो समाज के किसी माज़ूर हिस्से से तालग रखता हो ये पढ़े और उसे चैन मिले ये पढ़े और उसकी उमीद रोशन हो जाए हो सकता है ये कुछ बच्चों को नाउमीदी से बाहर ले आए और जिसे वो मजबूरी समझते हैं वो मजबूरी ना लगे उन्हें यकिन रहे कि वो जहां भी हैं खुदा उनके साथ है काश हर हिंदुस्तानी के दिल में जलती हुई लौग को पर लग जाए और उस लौग की परवास से सारा आसमान रोशन हो जाए है तेखा क्या है हाँ है ऐसे लोग को सुनना है ऐसे लोग को बाते अंदर जाने देनी है सोचो अगर आपकी वी सोच ऐसी हो जाए तो क्या होगा सोचो दुनिया बाद में बदलेगी पहले आपकी जिंदगी बदलेगी सबसे पहले तुनिया को आप तक तक नहीं बदल सकते जब तक खुद को नहीं बदलोगे एक बार अंदर ये पनब गया ना मुझे भी कुछ ऐसा करना है यार कुछ तो गयाना है होसला बनना है दुनिया के लिए कुछ लोग ही मेरे को देख करके इंस्पायर हो कुछ करना है ऐसी थोड़ी आया और चला गया क्या है कुछ करना है ऐसे लोग को सुनना है ऐसे लोग की ऑइंपॉसिबल पॉसिबल वर्ट है ना ये डिक्ष्टरी में आप सबके है ना यह नहीं impossible आई यह नहीं कर सकते हैं कि नहीं कर सकते आप या फ़र्च जो जाकर कर तरी बड़ी है मेरे अलमुस्ट हर सेमिनार में मेरे से कुशन जरूर पुछा जाता था तो मैंने इस बार सोचा कि उसका रिकॉर्ड कर देता हूं आप लोग के लिए वो कुशन है कि यह जो आप फ्री के सेमिनार्स करते हो इसमें आपका क्या फायदा है या इसको दूसरे तरीके से देखो कुश लोग तो पूछते भी नहीं थे वो सीधा बोलते थे कि आप यह जो फ्री के सेमिनार्स कर रहे हो इसमें जरूर आपका कोई नो कोई फायदा होगा बताओ क्या है आपका फायदा